इसे दो बरस स्वाभिमान के स्लोगन के साथ पूरे राज्य में चला रही है और तरह तरह के कारेकरम कराया जा रहे हैं सरकार की नाकामियों को अगर जानना है तो हमें विपक्ष की और बढ़ना होगा मेरे साथ बीजेपी के कुछ लोग है उनसे बातचीत करूँगा कि इन दो सालों में कॉंग्रेस नहीं कर पाई है उनका जो कारेकाल है वो कैसा रहा है क्या विपक्ष कॉंग्रेस के कारेकाल से संतुष्ट है चले कुछ लोगे से बातचीत करते हैं कॉंग्रेस सरकार के 36 गड़ में दो वर्स पूर हो चुके हैं, स्वाभिमान के स्लोगन के साथ कॉंग्रेस सरकार इसे चला रही है, किस तरह से देखते हैं आपने? देखिए कांग्रेस के दो साल पुढ़ होने पर जो उत्सों के रूप में जो कांग्रेस के मंतरी नेतागर्ण कर रहे हैं, यह बहुत ही निंदिनिये भी से हैं, 36 गड़ का किसान यहां आत्मत्य कर रहा है, और 36 गड़ के कांग्रेस की सरकार ने 36 वादे जो किये थे, एक भी वादा उन्होंने पूर्ण नहीं किया है, चायो 25 रुपे धान खरीदी का मामला हो, आज भी किसानों को 25 रुपे की दर से उनकी रासी उपलब्द नहीं हो पा किसान आत्मत्य किया है, और जो मक्का के खरीदी का बात करते हैं, तो हमारे हां मक्का का खरीदी का काम इनके द्वारा नहीं किया गया, 17 रुपे मक्का खरीदने का बात कर रहे हैं, किसान आज 8 रुपे और 10 रुपे बेचने को मजबूर है, हर मोर्चे पर कांग्रेस की सर सरकार फेल उए हो चाहरो रोड का मामला ओ horrप्व ही न समय को उड़े हो इसेकर ले आपर अपने के हरंचारी जो जो सहुआ हमका में थे यह और इसी थे चहतनी का मामला ओ उन्हों सब ब्रणा को निम्र्ण का बात किया गिया था उसका भी कांघ्रेंट के सरकार के द्वारा पूरा नहीं किया बेरोजगारी भत्ता युवाओं के साथ जो बेरोजगारी भत्ता 25 रुपए देने की बात कांग्रेस सरकार नहीं की थी वो भी उन्होंने पूरा नहीं किया विध्वा पेंशन ब्रिद्धा पेंशन की बात उन्होंने 1000 रुपए की थी जो आज तक उन्होंने नहीं किया, हर मोर्चे पर कांग्रेस की सरकार विफल रही है। मुख मंतरी जी का खंडन होता है, तो ए आपस में ही करके जनता का कोई भला नहीं करेंगे। जी किया हो, जैसे कि महिला सुरक्षा के लिए बोले थे, आज भी सुरक्षा नहीं हुआ, बेरोजगारी में 24 सो भत्ता बोले थे, ओ भी नहीं मिला है। और बोला गया था कि ग्राम सरग योजना के तहट जो है, जो टूटी-पूटी गाओं में सड़के हैं, उसको बनाने के लिए कहा गया था, ओ भी आज तक नहीं बनाये गया है। मतलब इस कल जो है, खुसिया जो मना रहे थे, हम इसके निंदा करता हूँ, घोर। आप लोग किसान भी हैं साथ-साथ, क्या लगता है अभी धान खरीदी का सीजन है, कितने संतुष्ट हैं अगले साल जो कांग्रेस सरकार ने बोला था, कि 25 रुपया के लिए, लिकिन आज तक साल बर हो गया, देने में नकाम है, इसलिए कांग्रेस सरकार से पूरे किसान अ असंतुष्ट हैं. तुए उज़ा वर्ग हैं और वाद सो jeune इसे वचीतित से लिए कई तरह के वादे थे वेरोजगारों और खासे की यौहम से वर्फफ यॉळा और फिरोजगार हैं अबने का हैं रिए कि कि किसी एक परर उलेकर नहीं सतं तक परमन सी की बहुत अच्छी योजना थी स्मार्ट कार्ड योजना इस स्मार्ट कार्ड में 50,000 रुपे तक की जो स्वास्त की जो सेवाय थी 36 गड़के पंजीकरित हस्पीटलों में आप जा के 50,000 रुपे तक इलाज करवा सकते थे और आपके सरकाराई आपने कहा कि हम यूनिवर्सल ह Fau peso बना के देंगे ज्यादा लोग का इलाज कर सकते हैं आज इसस gedacht ही चल रहा है ना आपका दो साल में यूनिवर्सल ऩा यूनिवर्सल हेल्थ कारड बन स्थी बना मुझार दें यू आप भी आपने भरती नहीं निकाली जो आपने सिक्षा कर्मियों का सविलियन कहा तो भी आप लोग ने नहीं किया लगातार आप देखे रहोंगे कोंडा गाउं से लेके बलरामपूर तक लगातार बलतकार की घट्राइं बढ़ रही हैं लगातार आप पुलिस व्योस्था आप कमजोर हो रही है लगात बता रहे हैं आप अगर अच्छा कार करना चाहते हैं तो आपको बताना पड़ेगा आज यूवा ठगे गए हैं किसान ठगे हुए हैं मैलाय ठगी हुए हैं जितने आपने 36 घोसना की गई थी एक भी घोसना आपकी सही नहीं पाए गई बलकि जो घोसना वीर है अड़ाई- तो बेगती से भारती जनता पार्टी की सकता हैं इस बर्ड़ेशन ऑगका फिर से आज पूरे होने पर इन्होंने बयान दिया वीपक्ष हाला कि कभी भी सत्ता पक्ष से संतूष्ट नहीं हो सकता लेकिन ये बयान भी आपको ज़रू सुना चाहिए चले और कुछ लोग हैं मैं इनसे बातचीत करूँगा ये आम लोग हैं ये किसी भी राजनितिक दल से संबन नही लेकिन अभी दो साल में हमारे साथ कही कितने करमचारी हटा दिये गए और रही बात नीमित करने की लोगों की बेतन ही नहीं मिल रही है, मतलब ये कहीं करमचारियों को नीमित कर दे, तो ठीक है, नहीं तो हमको नहीं लग रहा है कि ये तीन साल में कर भी पाएगी, तो ये तो फ्यल लग रही है हमको. तो जेले निश्चित तोर पर अनियमित करमचारियों को नियमित करने की ये बात बता रहे है कि थे कि 36 गड़ सरकार ने आस तक पूरा नहीं किया और लगातार देखा जा रहा है कि करमचारी संगठन के लोग धरना प्रदरसन और आंदोलन करने को मजबूर है मीटर 94 के लिए बलरामपूर से घंस्याम सुने